दोस्तो आज वश 2019 के प्रथम दे करे ये महा तोटका, महा चमतकारी को उपाई इतना बरसेगा धन, इतना आज अगर आप उपाई करते हैं तो इतना धन बरसेगा कि आपके घर की तिजोरी, आपके व्यापार की तिजोरी, आपके घर में रखी अलमारी पढ़ने लगेगी छोटी क्या करना है आज एकादशी के दिन सफला एकादशी के दिन साल के प्रथम दिन संध्या समय में अपने घर की ज्यान से सुनिएगा बढ़ा चमतकारी को पाए बताने जा रहा हूँ आपके टीवी स्किन पे भी आ रहा है पूरे वश आपके घर में तिजोरी में आपके गले में कभी भी धन की कमी नहीं रहेगी अगर आज आप इस महाचमतकारी को करते हैं संध्या समय में घर की आपने शोरों की धन रखने की जो तिजोरी है या अलमारी जिसमें भी आप पैसा रखते हैं ओर्नामेंट्स रखते हैं, important documents रखते हैं तो आपने घर की तिजोरी हुई या आपके शोरों का cash counter हुआ या शोरों की तिजोरी हुई उसके दोनों तरफ हरिद्रा यानि पीली हल्दी से रंगेवे चावलों की धेरी रग दीजेगा, अलमारी के दोनों तरफ जमीन के उपर हरिद्रा से रंगेवे, पीली हल्दी से रंगेवे चावलों की धेरी रग दीजेगा, अर्थार एक मुठी पीले चावल दोनों तरफ भूमी के उपर रख दीजिगा है पॉसके पशाथ क्या करणा है आठे के दो दीपक बना के रखेंगा आटे के दो दीपक आ विद्धान के ठाट्व कुर देशेशा को में पर नियद्धा पर यह मां लेटे के सट त dip entrepreneurs की student तत्पश्यात में उस दीपक को प्रजलित करते हैं आप देशी घी का दीपक भी रख सकते हैं तिल का दीपक भी कर सकते हैं यता शक्ति देशी घी का करेंगी तो ज्यादा उत्तम रहेगा अब आपको एक कमल का प्ष्व तिजोरी या अलमारी के आपके खोलने वाली जो कुंडी ओती है जिससे आपना तिजोरी या अलमारी खोलते हैं उस कुंडी के ऊपर कमल का पुष्व जो है वो मौली से बान दीचेगा बड़ा ही दुल्लब चमतकारिक तोटका आज साल के प्रथम दिन में आपको बताने जा रहा हूँ तो कमल का पुष्प अलमारी की जो कुंडी होती ही खोलने वाले उस पे मोली से बान दीजेगा केसर या हल्दी से तिजोरी या अलमारी के पल्ले पर स्वस्तिक का चिन्य बना दीजेगा पीले आसन पर बैटकर आज विश्णु सहस्तनाम का पाठ कीजिएगा अपनी तिजोरी के सामने गले के सामने अलमारी के सामने निशित तार पर इस महा चमतकारिक टोटके उपाय से मा लक्ष्मी और भगवान विश्णू आज की रात में आपके घर की तिजोरी में व्यपार की तिजोरी में घर की अलमारी में इतना धन भर देंगे कि आपके घर की तिजोरी अलमारी छोटी पर देंगे तो आज इस महाचमतकारी उपाय को कीजिएगा तोटके को कीजिएगा और हमें भी बताईएगा कि आपको कितना खाय का हुबा पूरे वश इतना बरसे